अरे मोदी जी तुम्हारा आलू क्या रेट है? एक तो तुम्हारा आलू छोटा बड़ा मिक्स बहुत है, मुझे सही सही रेट बताओ तो तुमसे ले लूं, नहीं तो उधर अखिलेश भी बेच रहा है, अखिलेश भी बहुत सस्ता बोल रहा था, तुम अपने रेट बताओ। देखो राहुल, भगवान झूठ ना बुलवाए, सुबह सुबह का वक्त है, पहली बार तुम्ही से बोनी कर रहा हूँ। पचास रुपए किलो लगेंगे एक रेट, लेना हो तो बता दो, नहीं लेना हो तो बता दो। पैंतालीस रुपए किलो लगाओ अगर मोदी जी तो पांच किलो दे दो। बोलो हाँ या ना में जवाब दो, नहीं तो मैं जा रहा हूँ अखिलेश के पास। लाओ चलो थैला आगे करो, पैंतालीस में दे देता हूँ मैं तुम्हें। वैसे मैंने किसी को एक पैसा कम नहीं दिया है पचास रुपए से, चाहे तो मर्जी हो इन लालू जी से पूछ लो, ये मेरे पास ही बैठे हैं कल से। कल मैंने पचास रुपए से कम नहीं दिया है, आज सुबह तुमसे बोनी कर रहा हूँ। ऐसे नहीं लूंगा मोदी जी मैं आलू, ऐसे नहीं लूंगा। सब तुमने छोटे छोटे आलू चढ़ा दिए, ये बड़े बड़े आलू चढ़ाओ तो मैं लूंगा, मैं अपने हाथ से रखूंगा, समझे? देखो राहुल, पचास रुपए में ऐसे आलू नहीं मिलेंगे तुम्हें बीन बीन के, तुम अपने हाथ से मत बीनो, मैं एक तरफ से चढ़ाऊंगा, समझे? अरे राहुल ऐसे कौन आलू लेता है जिस तरीके से तुम ले रहे हो? एक तरफ से लो, ऐसे बीन बीन के कौन देता है? मैं भी इतनी देर से बैठा हूँ, इन्होंने एक तरफ से दिए जिसको भी दिए। लालू जी तुम ज्यादा सिफारशी मत बनो मोदी जी के, समझे? तुम ज्यादा सिफारशी मत बनो, पैसा तुम्हारी जेब से नहीं जा रहा है, पैसा मेरी जेब से जा रहा है। जिसकी जेब से पैसा जाता है उसे पता चलता है। और ये सोने की तोल मत दो बिल्कुल भी, अभी एक आलू और चढ़ जाएगा, तुम्हारा कांटा पीछे की तरफ भाग रहा है, एक आलू और चढ़ाओ मोदी जी, नहीं तो मैं जा रहा हूँ। देखो राहुल, मैं रेट में तो लड़ लेता हूँ, मैं कभी कम नहीं तोलता, समझे? मैं कभी कम नहीं तोलता, अखिलेश कम तोलता होगा, मैं नहीं तोलता कम। देखो ये बिल्कुल सही तोल है। अरे मोदी जी मैं तुम्हारी ये चालाकी कभी नहीं भूलूंगा। अरे तुम अकेले अकेले काम पर लग गए और मुझे ऐसी छोड़ दिया, बेरोजगार छोड़ दिया, मैं बेकार फिर रहा हूँ। ये बताओ, अरे मुझे भी काम पे लगा लेते तो क्या होता? अरे अमित शाह के यहाँ पर मैंने तुम्हें काम पर नहीं लगाया था, तुम राजनाथ सिंह जी के यहाँ पर काम करने लगे तो मुझे भी काम पे लगा लेते। देखो राहुल, भगवान झूठ ना बुलवाए, मैं जो बोलूंगा सच सच बोलूंगा। यहाँ पर राजनाथ सिंह जी के यहाँ पर सिर्फ तीन लोगों की जरूरत थी तो हम तीनों लग गए, मैं, योगी जी और अखिलेश। हमने सोचा अगर चौथे बंदे की जरूरत होगी तो तुम्हें लगवा देंगे। लेकिन मोदी जी ये तुमने गलत किया, बहुत गलत किया। अरे सबसे ज्यादा संपर्क में मैं रहता हूँ तुम्हारे, अरे अखिलेश इतना थोड़ी रहता है। चलो योगी जी की कोई बात नहीं, अरे तीसरे बंदे की जगह अखिलेश को निकाल देते, मुझे लगा लेते। अब मैं क्या करूंगा ये बताओ, कैसे काम करूंगा, कैसे खाना पीना होगा? अरे राहुल मेरे बारे में बात मत करो, तुम्हारे अपने हैं मोदी जी तो मेरे भी तो अपने हैं मोदी जी, जितना तुम्हारे हैं उतने ही मेरे हैं, मेरे बारे में बात मत करो। अरे तुम्हारी जुबान पे ये बात आ कैसे रही है कि अखिलेश को निकाल देते मुझे लगा लेते? अरे मैं कोई दुश्मन हूँ मोदी जी का? अरे राहुल और अखिलेश लड़ो मत, लड़ो मत, बिल्कुल मत लड़ो। राहुल मेरी राजनाथ सिंह जी से बात चल रही है, एक बंदे की जरूरत उन्हें बहुत जल्दी पड़ने वाली है, मैं उस बंदे की जगह तुम्हें लगवा दूंगा, फिर अपना चारों एक साथ मिलके काम करेंगे, तुम ज्यादा दिन बेरोजगार नहीं रहोगे। और एक दो दिन खाली रह लो, अरे तब तक मुझसे पैसे उधार ले लेना, मैं तुम्हें पैसे उधार दे दूंगा, उसी से ही खाना पीना कर लेना। क्यों मोदी जी तुम्हारी बात सौ टका सही है। राहुल योगी जी की बात मान लो, राजनाथ सिंह तुम्हें जल्दी रख लेंगे कल परसों में।
राहुल ओवैसी जी, अखिलेश, क्या दिक्कत है बताओ, क्या बात है, किस लिए तुम यहाँ पर आए हुए हो और तुम्हारे साथ में ये गांव के लोग भी आए हुए हैं। मोदी जी मैं आपको क्या बताऊं, मैंने ओवैसी जी ने, अखिलेश ने और सिद्धू जी ने आपस में मिलकर टमाटर की खेती की थी और उस खेती में सिर्फ ये तीन ही टमाटर पैदा हुए हैं। अब आप ही बताइए मोदी सर जी, हम चार लोग इन तीन टमाटर का किस तरीके से बंटवारा करें। चलो राहुल, मैं इस बात से सहमत हूँ, लेकिन ये तो बताओ तुम चार लोग तो टमाटर का बंटवारा करने के लिए आए हो, लेकिन ये साथ में राजनाथ सिंह जी, लालू जी, अमित शाह जी, केजरीवाल जी, ये क्या करने के लिए आए हैं? अरे मोदी जी, ये सब लोग ये देखने के लिए आए हैं कि आप तीन टमाटर को चार जगह किस तरीके से बांटेंगे। मोदी जी, सिद्धू जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैंने अभी नीतीश कुमार जी से पूछा, वो भी यही कह रहे हैं कि हम तो ये देखने के लिए आए कि मोदी जी इन तीन टमाटर का चार जगह बंटवारा किस तरीके से करेंगे। तो योगी सब इंस्पेक्टर जी, इसमें दिक्कत क्या है? तीन टमाटर को काट के चार जगह बराबर बांट दो। मोदी जी मेन दिक्कत तो यही है, हमें टमाटर को काटना नहीं है, पूरा का पूरा टमाटर आपस में बांटना है। लेकिन ओवैसी जी ऐसे कैसे हो सकता है? तीन टमाटर हैं, तुम चार लोग हो, चार लोगों ने मिलकर खेती की थी, जब तीन टमाटर पैदा हुए हैं तो चार जगह पूरे पूरे कैसे बढ़ सकते हैं? टमाटर को काटना तो पड़ेगा ही। अरे मोदी सर जी, अगर हमें टमाटर को काटना होता तो आपके पास बंटवारा करने के लिए क्यों आते, हम खुद ही बंटवारा कर लेते। मोदी सर जी, अखिलेश बिल्कुल सही कह रहा है, आप इस तरीके से टमाटर को बांट दो कि चारों लोगों पर पूरा पूरा टमाटर आ जाए। सिद्धरमैया जी ऐसे कैसे हो सकता है? भाई साहब मोदी जी एक बात कहूँ, एक टमाटर आप अपने पास से खरीद कर दे दो, फिर चार टमाटर हो जाएंगे, चारों को एक एक टमाटर बांट दो। अरे राजनाथ सिंह जी बेफालतू की बात करते हो, इतना महंगा टमाटर बिक रहा है चार सौ रुपए किलो, मोदी सर जी अपने पास से क्यों खरीद कर देंगे? अरे अमित शाह जी, झगड़े को निपटाने के लिए बंटवारा तो करना ही पड़ेगा। मोदी जी, लालू जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, टमाटर अपने पास से खरीद कर दे दो। नीतीश कुमार जी, अगर तुम्हें इतनी वो थी तुम मेरे पास आई क्यों? तुम खुद ही गांव वाले लोग मिलकर एक टमाटर खरीद लेते और इन चारों में बांट देते। मोदी सर जी आप ही बताओ, हम आम आदमी इतना महंगा टमाटर कैसे खरीद लेंगे? चार सौ रुपए किलो टमाटर बिक रहा है। चलो सब इंस्पेक्टर योगी जी एक टमाटर खरीद कर ले आओ, इन चारों में पूरा पूरा बांट दो। और भाई लोगों वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। अरे कटहल ले लो भाई, कटहल, कटहल वाला आ गया, कटहल ले लो, आ जाओ, बहुत बढ़िया कटहल, अचार बनाओ, सब्जी बनाओ, मजा आ जाएगा कटहल खाकर मेरा। अरे योगी जी कैसे खड़े हो, कटहल ले लो, बहुत बढ़िया कटहल लाया हूँ, ताजा पेड़ से तोड़ के लाया हूँ अभी, ले लो, थोड़ा ही ले लो। कभी भी ढंग की सब्जी तुम लेते ही नहीं हो, बस चटनी रोटी खाते हो घर पे, कभी सब्जी नहीं लेते हो तुम मुझसे। अरे राहुल आ गया, राहुल क्या लोगे, कटहल लोगे? बोलो, बहुत बढ़िया ताजा कटहल लाया हूँ आज मैं। हाँ मोदी जी एक कटहल दे दो, पूरा कटहल दे दो, कटहल का अचार बनाऊंगा घर पर, एक पूरा दे दो। और मोदी जी देखो कटहल खराब नहीं निकलना चाहिए, ये बंद खेती है, बंद ले जा रहा हूँ पूरा, कटवा के नहीं ले जा रहा हूँ। अरे राहुल तो मैंने कौन सा मना किया, ये देखो ऊपर जो कटा हुआ रखा है ये वाला ले जाओ। अरे राहुल क्या कह रहे हो, अचार बनवाओगे कटहल का? अरे यार जब अचार बन जाए तो एक प्याली घर पर भिजवा देना, अचार खाने का बहुत मन है, एक प्याली भिजवा देना, ज्यादा नहीं मांग रहा हूँ। अरे योगी जी तुम्हारा यही रोना रहा, समझे, तुम्हारे सामने तो कोई भी चीज लेना बेकार है, जो भी चीज लो वो तुम मांग लेते हो, और अगर वो चीज देने से मना करो तो तुम घर पे आ जाते हो लेने के लिए, तो तुम्हारे सामने तो कोई भी चीज लेना बेकार है। और भाई लोगों वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो like करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।